Alström Syndrome UK की सन 1998 में के पार्किंसन द्वारा स्थापना की गई थी। के और उनके पति जॉन के दो बच्चे थे। उनमें 16 व 18 साल की उम्र में इस बीमारी के लक्षणों का पता लगा था। उस वक्त इस अवस्था के बारे में बहुत कम जानकारी और समझ थी। उसी समय के ने इस परोपकारी संस्था का गठन किया ताकि पूरे इंग्लैंड में प्रभावित परिवारों की सहायता की जा सके। तब से ये परमार्थ संस्था लगातार विकास कर रही है। आज हमारे साथ जुड़े अधिकांश लोग व्यक्तिगत तौर पर इस अवस्था से प्रभावित हैं। मैं पूर्णकालिक तौर पर Alström Syndrome UK के साथ काम करता हूँ। मेरे दो बच्चे हैं, जिनमें से एक में Alström Syndrome के लक्षणों का पता चला है। इस रोग से जुड़ी सेवाएं उपलब्ध कराने के लिए Alström syndrome UK Birmingham children's hospital और क्वीन एलिजाबेथ हॉस्पिटल के साथ साझेदारी में काम करता है। चूंकि ये अवस्था अत्यंत दुर्लभ है, हमें अपनी अत्यधिक विशेषज्ञतापूर्ण सेवाएं देने के लिए एनएचएस इंग्लैंड द्वारा आर्थिक सहायता मिलती है। हम समझते हैं कि जीवन कितना कठिन हो सकता है, पर इसके लिए व्यापक सहायता उपलब्ध है। वर्तमान में Alström Syndrome का कोई इलाज नहीं है, लेकिन बर्मिंघम में चल रहे क्लिनिक इससे पीड़ित लोगों के स्वास्थ्य को बेहतर बनाने में सहायता कर रहे हैं। हमारे साथ कुछ असाधारण व प्रेरणादायक परिवार हैं। आप अकेले नहीं हैं। ये डॉक्टर डेनीज विलियम्स हैं। ये बर्मिंघम विमेंस हॉस्पिटल में आनुवांशिक रोगों की विशेषज्ञ हैं। उनका कहना है कि Alström Syndrome एक आनुवांशिक अवस्था है। माता पिता से बच्चों में ये अप्रभावी या अप्रबल वंशानुक्रम के रूप में आती है। इसका अर्थ है कि माता पिता दोनों में Alström Syndrome से प्रभावित जीन हों, तभी उनके बच्चों में इस अवस्था के लक्षण प्रकट होंगे। यदि माता पिता दोनों में दोषी जीन गुणसूत्र हों तो भी उनमें ये अवस्था प्रकट नहीं होगी। लेकिन एक चौथाई संभावना है कि उनकी संतान इससे प्रभावित हो और तीन चौथाई संभावना है कि उनकी संतान स्वस्थ हो। Professor Tim Barrett Birmingham children's hospital में काम करते हैं। Alström Syndrome आठ या दस लाख में से शायद एक बच्चे को प्रभावित करता है। इससे ये अवस्था अत्यंत दुर्लभ मानी जाती है। मैं ब्रिटेन में लगभग 25 बच्चों को जानता हूँ जो Alström Syndrome से पीड़ित हैं। अगर आप भी अभिभावक हैं और आपको चिंता सता रही है कि कहीं आपके बच्चे में तो Alström Syndrome की अवस्था नहीं है, अनगिनत बच्चों में जन्म के पश्चात छह महीनों के भीतर अस्थिर आंखों के लक्षण विकसित होते हैं। इसे चिकित्सकीय भाषा में अक्षदोलन कहते हैं। जिन बच्चों में अक्षदोलन होता है वे अपनी आंखें अपनी मां के चेहरे पर केंद्रित नहीं कर पाते हैं। लेकिन अस्थिर पुतलियों के करीब 150 कारण हैं और इनमें से एक कारण है Alstrom Syndrome. तो केवल इसलिए कि आपके बच्चे की आंखों की पुतलियां अस्थिर हैं, जरूरी नहीं कि उसमें Alstrom Syndrome की अवस्था भी हो। ये मात्र एक संभावित कारण हो सकता है। अन्य बच्चों में बड़े होने पर यकृत की, गुर्दों की समस्याएं हो सकती हैं, मधुमेह की तथा छाती की समस्याएं भी हो सकती हैं, लेकिन उनके बड़े होने पर, यानी ये अवस्था शरीर की हर प्रणाली को प्रभावित कर सकती है। वास्तव में ये एक जटिल अवस्था है और बच्चों व वयस्कों में कभी भी गंभीर रूप धारण कर सकती है। करीब 20% बच्चों में ऐसे बच्चे भी होते हैं जिनमें 6 से 8 हफ्तों के भीतर दिल की गंभीर बीमारी उत्पन्न होने लगती है, यानी जन्म लेने के तुरंत बाद ही उनके जीवन को खतरा उत्पन्न होने लगता है। दिल की बीमारी के भी विभिन्न कारण हैं और Alstrom उनमें से एक है। दुर्भाग्यवश अगर आपके बच्चे को दिल की बीमारी के कारण अस्पताल जाना पड़ता है तो भी संभवतः उनमें Alstrom नहीं है। ये तो बस एक कारण हो सकता है। Doctor Tariq Queen Elizabeth hospital में चिकित्सक हैं। ये पूरे ब्रिटेन में Alstrom Syndrome से प्रभावित वयस्कों के लिए सेवाएं उपलब्ध करते हैं। इस अवस्था से होने वाले नुकसान का अंदाजा लगाना बेहद कठिन है। आप जानते हैं कि आप अपनी आंखें खो रहे हैं, लेकिन जब आप अपनी सुनने की शक्ति भी खो रहे हों तो ये नुकसान दुगना हो जाता है। इसके अलावा आपको दिल से जुड़ी समस्याएं भी होने लगती हैं। आपका शरीर शक्कर को नहीं खपा पाता और आप मधुमेह से ग्रस्त हो जाते हैं तथा उसकी जटिलताओं के शिकार हो जाते हैं। सबसे बढ़कर गुर्दे, यकृत व फेफड़ों जैसे अहम अंग भी प्रभावित होने लगते हैं।
See you later. Yeah, see you later.
Alström Syndrome UK ने प्रयास कर Birmingham childrens hospital, Torbay hospital और क्वीन एलिजाबेथ हॉस्पिटल के सहयोग से विशेष क्लिनिक स्थापित किए हैं। इनमें विविध विशेषज्ञों की सेवाएं उपलब्ध हैं। ये विशेषज्ञ चिकित्सक इस अवस्था के विभिन्न पहलुओं की जांच करते हैं। इस क्लिनिक में हमारे साथ आनुवांशिकी के विशेषज्ञ हैं जो परिवारों को इस अवस्था की आनुवांशिकी के बारे में बताते हैं। बच्चों के चिकित्सक हैं जो बहुत छोटे बच्चों में इस अवस्था से जुड़ी जटिलताओं पर नजर रखते हैं, जिनका तुरंत उपचार करना जरूरी होता है। यहाँ हम श्रवण संबंधी परीक्षण कर सकते हैं। यहाँ पर एक फिजियोथेरेपिस्ट भी हैं जो प्रभावित व्यक्तियों को खिंचाव वाले व्यायाम कराते हैं ताकि रीढ़ की हड्डी सीधी रहे और शरीर सही मुद्रा में रहे। एक पोषण विशेषज्ञ हैं जो बच्चों को स्वस्थ रखने के लिए सर्वाधिक पोषक आहार की सलाह देते हैं और बच्चों के लायक व्यायाम भी बताते हैं।
अन्य विशेषज्ञों में एक मनोचिकित्सक भी हैं, जो इस अवस्था से पीड़ित बच्चों को भावनात्मक सहायता प्रदान करते हैं और उनके अभिभावकों की चिंता से उबरने में सहायता करते हैं। अभी हमारे पास यही विशेषज्ञ हैं। हम नेत्र विशेषज्ञों को भी शामिल कर रहे हैं, जो बच्चों में अंधेपन की प्रगति पर नजर रखेंगे। दृष्टि सहायक विशेषज्ञों को भी शामिल किया जा रहा है, जो बच्चों को घटती रोशनी में कार्य करना सिखाते हैं। और हाल ही में transition care coordinator Mary McGee भी हमारे संस्थान से जुड़ गई हैं। वो छोटे बच्चों को स्वतंत्र रूप से अपने निर्णय लेने में सहायता करती हैं। इससे बच्चे सीखते हैं कि अपनी देखभाल कैसे करनी है। इससे उन्हें बड़े होने पर किसी पर निर्भर रहने की जरूरत नहीं रहती और वे आराम से कॉलेज जा सकते हैं, नौकरी कर सकते हैं और अपने जीवन से जुड़े अन्य कार्य भी कर सकते हैं। ट्रांजिशन प्लान किसी उपकरण की तरह है। ये कम उम्र के व्यक्तियों को ये बताने का मौका देता है कि वे चीज़ों के बारे में कैसा महसूस करते हैं। इसमें ज्ञान और कौशल क्षेत्रों की व्यापक श्रृंखला है। शरीर की गतिशीलताएं, व्यावसायिक कौशल, विद्यालय समर्थन, मनोरंजक गतिविधियां और मित्रता जैसे अनेक क्षेत्रों को इसमें शामिल किया गया है। शुरुआत में हम यथासंभव ऐसे कम उम्र के व्यक्तियों की तलाश में हैं जो दस्तावेज को भर सकें या उन्हें ये पढ़कर सुनाया जा सके या हम इसे उन्हें ईमेल कर सकें या वे इसे ब्रेल लिपि में भी निकलवा सकते हैं। इस तरह युवा व्यक्ति लघु स्तर पर अपना खुद का छोटा सा मूल्यांकन कर सकते हैं। हालांकि कई अन्य शैलियां भी हैं जिनके बारे में मैं युवाओं को बता सकता हूं और लेखन भी कर सकता हूं तथा युवा व्यक्ति तस्वीरें भी बना सकते हैं। ये योजना हमें मौका देती है कि बच्चे के साथ एक व्यक्तिगत तौर पर व्यवहार कर सकें, उनके अभिभावकों के विचार जान सकें और भविष्य के लिए उन्हें सहायता प्रदान करने के लिए कार्य योजना का गठन कर सकें। परिवर्तन भूमिका के अन्य पहलुओं में बच्चों के स्वर शामिल हैं और यहाँ पर परामर्श बहुत महत्वपूर्ण बन जाता है। यहाँ परामर्श का महत्व इसलिए है कि हम बच्चों के विचार सुनना चाहते हैं और इनका उपयोग अपनी सेवाओं को भविष्य में और बेहतर बनाने में करना चाहते हैं। फिलहाल बदकिस्मती से Alström Syndrome का कोई उपचार नहीं है, लेकिन देश भर में फैले विभिन्न केंद्रों में व्यापक स्तर पर गहन अनुसंधान चल रहे हैं। उम्मीद है कि भविष्य में इसके उपचार और इलाज मिल जाएंगे। लेकिन हम एक बात पक्के तौर पर जानते हैं कि अगर इस अवस्था का जल्दी पता चल जाए और उसी हिसाब से बच्चे की देखभाल हो तो इस अवस्था में काफी सुधार आता है। ब्रिटेन में अनुसंधान चल रहे हैं और ये अनुसंधान व्यापक स्तर पर किए जा रहे हैं। ब्रिटेन में Alstrom अवस्था से प्रभावित बच्चों व वयस्कों के लिए हमने रजिस्टर रखा हुआ है। हम लोगों से आग्रह करते हैं कि बेनामी तौर पर वे हमें अपनी चिकित्सा सूचना उपलब्ध कराएं ताकि व्यापक आधार पर आंकड़े एकत्र हो सकें। इस तरह हम Alstrom के विविध प्रारूपों से ग्रस्त व्यक्तियों को जोड़ सकते हैं, जिससे इस अवस्था को और बेहतर ढंग से समझ सकें।
यूरोपीय स्तर पर भी हमारे यहाँ एक अलग रजिस्टर है, जिसके जरिए पूरे यूरोप में लोगों को जोड़ा जा रहा है। हमें उम्मीद है कि भविष्य में इस अवस्था के बेहतर उपचार उपलब्ध होंगे। लेकिन ये साबित करने के लिए कि कोई उपचार वाकई कार्य कर रहा है, हमें व्यापक स्तर पर क्लिनिकल ट्रायल करने की जरूरत है और इस परीक्षण के लिए अब Alstrom Syndrome से प्रभावित करीब 200 लोगों की जरूरत होगी। इनमें से 100 पर असली दवाओं को आजमाया जाएगा, जबकि बाकी 100 को प्रतिरूपी दवाएं दी जाएंगी। इन्हें एक साल तक निगरानी में रखा जाएगा और देखा जाएगा कि किस समूह में सुधार हो रहा है। लेकिन पूरे ब्रिटेन में Alstrom Syndrome से प्रभावित केवल 50-60 लोग ही होंगे। इसलिए हमें अपने अनुसंधान का दायरा पूरे यूरोप में फैलाना होगा। बाकी दुनिया में भी प्रभावित लोगों को तलाशना होगा ताकि इसके लक्षणों को और बेहतर ढंग से समझ सकें। इसके अलावा कैम्ब्रिज में भी एक महत्वपूर्ण अनुसंधान चल रहा है। इनमें प्रभावित लोगों की त्वचा के अंश लेकर उनका प्रयोगशाला में स्टेम सेल उगाने के लिए उपयोग किया जा रहा है। हम स्टेम सेल का मॉडल के तौर पर उपयोग कर रहे हैं ताकि इस बीमारी को बेहतर ढंग से समझ सकें। हम सभी को उम्मीद है कि भविष्य में स्टेम सेल का रोगियों के लिए नए उपचार विकसित करने में उपयोग किया जाएगा। इसमें पाँच या दस साल लग सकते हैं, लेकिन वर्तमान में संसाधन जुटाए जा रहे हैं और ब्रिटेन में वैज्ञानिक इन संसाधनों में दिलचस्पी लेने लगे हैं। उत्तरी अमेरिका और ऑस्ट्रेलिया में भी इस बीमारी के माउस मॉडलों को लेकर अनुसंधान चल रहे हैं। मैं मानता हूं कि अगर हम सब मिलकर कार्य करें और अपने संसाधनों को साझा करें तो Alstrom Syndrome से पीड़ित व्यक्तियों के लिए बहुत जल्दी बेहतर उपचार विकसित कर सकते हैं। इस अवस्था का गलत निदान भी हो सकता है। मुझे याद नहीं मैंने कोई ऐसा रोगी देखा हो जिसमें से ये अवस्था सही रूप में पकड़ी गई हो। निदान बहुत कठिन है क्योंकि ये अवस्था अत्यंत दुर्लभ है और चिकित्सकों को इसके बारे में बहुत ढेर सारी बातों को जानना होता है। बहुतेरे चिकित्सक और स्वास्थ्यकर्मी जानते ही नहीं हैं कि Alstrom है क्या, और इसमें एक बड़ा कार्य है लोगों को इस अवस्था के बारे में जागरूक बनाना। मैं मानता हूं कि यह कार्य तभी हो पाएगा जब स्वास्थ्य कर्मियों को इस अवस्था के बारे में ज्यादा से ज्यादा बताया जाए ताकि वे बच्चों में इसके कुछ लक्षणों को देखकर ही बीमारी के बारे में जान जाएं। इस साल का सम्मेलन बहुत शानदार रहा। इसके आयोजन में बड़ी मेहनत करनी पड़ी है और विविध विषयों पर वक्ताओं को बुलाना पड़ा है। इसमें कठिनाई ये है कि हम अपने सभी परिवारों की जरूरतों को पूरा करने की कोशिश करते हैं और एशिया में भी शिक्षा योजना चला रहे हैं। अब हमारे सम्मेलन में बहुत सारे एशियाई परिवार भी आने लगे हैं, जिससे इसकी उपयोगिता बढ़ गई है। अभिभावक परेशान रहते हैं कि उन्हें क्या जानना चाहिए और कहाँ जाना चाहिए। उनकी सहायता के लिए Alstrom Syndrome UK सिर्फ एक फोन कॉल की दूरी पर है। अगर आप उनसे कोई प्रश्न करते हैं तो वे आपकी सहायता करेंगे। अगर ये संस्था नहीं होती तो मैं नहीं जानती कि आज मेरा बेटा कहाँ होता। उनकी बदौलत आज वो जिंदा है।
एशियाई प्रशिक्षण योजना। इस योजना के जरिए हम एशियाई समुदायों में जागरूकता पैदा करने के प्रयास कर रहे हैं। इसमें बाधा ये है कि नज़दीकी रिश्तेदारों के बीच विवाह संबंधों पर बात करना कठिन हो जाता है। अगर हम अपने नज़दीकी रिश्तेदार से विवाह करें तब हमारे कुछ गुणसूत्र समान होंगे। इस तरह जहां हमारे स्वस्थ गुणसूत्र मिलते हैं तो कुछ रोगवाहक गुणसूत्रों के मिलने की भी संभावना रहती है। इस अवस्था में Alstrom Syndrome से प्रभावित बच्चे होने का खतरा ज्यादा रहता है, लेकिन ये प्रतिशत अभी भी कम है, इसलिए खतरा भी कम है। लेकिन यदि पहला बच्चा इस अवस्था से प्रभावित हो तो दूसरे बच्चे में भी इसके होने की ज्यादा संभावना रहती है। Alstrom Syndrome ऐसी अवस्था है जो सभी जातियों, सभी नस्लों और सभी संस्कृतियों को प्रभावित करती है। एशियाई परिवारों को मैं यही सलाह दूंगी कि वे आगे आएं और बेहिचक अपनी अवस्था के बारे में बताएं। चिंता की कोई बात नहीं है, मैं आपकी सहायता कर सकती हूँ। Alstrom की पूरी टीम आपकी सहायता के लिए है, इसलिए ना तो डरें और ना भयभीत हों। मैं खुद Alstrom से प्रभावित बच्चे की माँ हूँ और मैं Alstrom Syndrome UK के लिए काम करती हूँ, इसलिए मैं आपकी भावनाओं को समझ सकती हूँ और किन परेशानियों से गुजर रहे हैं ये भी जानती हूँ। हम ये नहीं कह रहे कि नज़दीकी रिश्तों में विवाह न करें, हमारा सिर्फ इतना कहना है कि जेनेटिक परीक्षण आज उपलब्ध है। फिलहाल हम भविष्यवाणी नहीं करते कि किसको ज्यादा खतरा है। परिवार में इस अवस्था से पीड़ित बच्चे के पैदा होने के बाद ही इस खतरे का एहसास होता है। लेकिन किसी परिवार में अगर कोई प्रभावित बच्चा हो तो हम परिवार के बाकी सभी सदस्यों की जेनेटिक परीक्षण करा के पता लगा सकते हैं कि कौन-कौन इस रोग का वाहक होगा। इससे उन्हें परिवार में प्रभावित बच्चों के आने के खतरे के प्रति आगाह किया जा सकता है। किसी दंपति की यहाँ अगर पहले से प्रभावित बच्चा हो तो उन्हें आगामी संतानों के लिए उपलब्ध विकल्पों के बारे में बता सकते हैं। कुछ लोग दूसरे बच्चे का खतरा मोल लेने के लिए तैयार हो जाते हैं, जबकि कुछ लोग जन्म पूर्व निदान का विकल्प चुनते हैं। इनके अलावा अब कुछ मामलों में भ्रूण के जमने से पहले ही जेनेटिक निदान परीक्षण उपलब्ध हैं। वेबसाइटों को देखें, ऑर्फन नेट को देखें, Alström syndrome UK, Birmingham Children's, Queen Elizabeth और यूरोप वेब वेबसाइटों को देखें, जहां इस अवस्था के बारे में ढेरों सूचनाएं उपलब्ध हैं। यदि आप Alstrom Syndrome से प्रभावित किसी व्यक्ति की देखभाल करते हैं तो भी हमें जानकारी दें। उस व्यक्ति के साथ जुड़ना हमारे लिए संतोषजनक होगा। साल में एक बार उसकी हालत की समीक्षा करना या बच्चे की देखभाल करने में आपकी सहायता करना और समुदाय में अन्य स्थानीय स्वास्थ्य कर्मियों को Alstrom Syndrome के मार्फत आपकी सहायता करने में लगाया जा सकता है।
इस डीवीडी का उद्देश्य है कि Alstrom Syndrome से प्रभावित व्यक्तियों, उनके परिवारों और उनके साथ काम कर रहे स्वास्थ्य कर्मियों के लिए उपलब्ध सहायता का प्रदर्शन किया जा सके। इस रोग का पता लगने पर मन में मिले जुले ख्यालात आते हैं। इस अवस्था के बारे में जितना ज्यादा जानते हैं, उतना ही भीतर तक टूटने लगते हैं। कई बार राहत भी महसूस होती है कि अवस्था का पता चल गया, जो प्रभावित व्यक्तियों द्वारा अनुभव किए जा रहे अलग अलग लक्षणों के बारे में बताती है। प्रत्येक व्यक्ति और परिवार अपने आप में अकेला होता है और हमारे परिवारों के अनुभवों में अनेक समानताएं होती हैं। वहीं प्रत्येक व्यक्ति इस अवस्था के साथ रहने और इससे पार पाने के लिए अपना अलग तरीका सीख लेता है। ए एस यू के हर कदम पर आपकी सहायता के लिए तत्पर है। अधिक जानकारी के लिए हमसे इस नंबर पर संपर्क करें zero one seven zero nine two one zero one five one या ईमेल करें kerry.leeson@alstrom.org.uk या हमारी वेबसाइट देखें www.alstrom.org.uk। इस डीवीडी से आपके कंप्यूटर पर डाउनलोड करने के लिए दस्तावेज उपलब्ध हैं। Alstrom Syndrome UK इस डीवीडी के निर्माण के लिए जेनेटिक डिसऑर्डर्स यूके तथा जीन्स फॉर जीन्स डे का आभार प्रकट करता है।